जय मसीह की New Life Church. थोड़ा सा आगे आ जाता हूँ जिससे मैं ठीक से सबको देख सकूँ। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी को जय मसीह की। और कितनी अच्छी आज हमने आराधना करी और हमने जो अभी गाना गाया, तेरी मर्ज़ी मेरे लिए हानि और लाभ की नहीं। हालेलुया। हम लोग इस चीज़ पे आज के दिन विश्वास करते हैं कि प्रभु की जो मर्ज़ी हमारे जीवनों में हमेशा वो लाभ की है। हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करें, इससे पहले हम शुरू करें आज का जो वचन प्रभु ने मेरे को दिया है, जो मैं आपके साथ बांटना चाहूँगा। पिता परमेश्वर, इस पूरे समय को आपके हाथों में देते हैं प्रभु, और मैं विश्वास करता हूँ हर एक शब्द जो मेरे मुंह से आज निकले प्रभु, वो मेरा शब्द नहीं पर आपके पवित्र आत्मा का शब्द हो प्रभु। आप मेरी अगुवाई कीजिए प्रभु, और आपकी कलीसिया को तैयार कीजिए प्रभु। सबके दिलों को खोलिए, सबके मनों को खोलिए आज आपके वचन में से सीखने के लिए। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन। तो मैं आपके साथ आज बांटना चाहता हूँ, और जो मेरे मैसेज का टाइटल है वो टाइटल है एक विश्वासी का भविष्य, future of a believer. Okay, हम, हम जैसे सारे हम लोग विश्वासी है, है ना? और विश्वासियों के लिए अपने भविष्य के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि एक विश्वासी के भविष्य में क्या है। हम सभी को बचपन से ही जब हम लोग पैदा होते हैं, क्या होता है बचपन में हमारे माता-पिता हमारे भविष्य के बारे में ऑलरेडी सोचना शुरू कर देते हैं। बल्कि जबकि बच्चा जब पैदा भी नहीं होता, पहले से ही वो उसके भविष्य के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं कि उसका नाम क्या रखा जाएगा, उसको किस स्कूल में हम डालेंगे, है ना। और जब वो बच्चा जो होता है वो बढ़ता है, उसकी उम्र बढ़ती है, तो उसके मन में भी जो है अपने भविष्य का विचार आना शुरू हो जाता है। हालेलुया। वो सोचना शुरू कर देता है कि मैं किस कॉलेज में जाऊंगा जब मैं बड़ा होऊंगा, और किस तरीके की मेरे को नौकरी मिलेगी, किससे मेरी शादी होगी, और कैसी मेरी ज़िंदगी जो है वो बीतेगी। तो हम सभी को अपने भविष्य के बारे में हमेशा सोचने का एक विचार आता है। हालेलुया। आप में से कितने लोग अपने भविष्य के बारे में सोचते हैं यहाँ पे? हम्म। और एक और सवाल मैं करना चाहूँगा, हम सबको भविष्य के बारे में सोचना कोई गलत चीज़ नहीं है, सबको उसको सोचना भी चाहिए कि कैसा रहेगा। पर एक और सवाल मैं पूछना चाहूँगा, आप में से कितने लोग अपने भविष्य की चिंता करते हैं? हालेलुया। हम लोग सब जो इस ज़ूम कॉल पे बैठे हैं, हम लोग सब एक विश्वासी हैं। हालेलुया। हमें अपने भविष्य की कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग सोचते हैं पर हम लोग चिंता नहीं करते हैं। हालेलुया। और ऐसा हम लोग मनुष्य हैं सारे के सारे, और हमारे स्वभाव में होता है कि हमें चिंताएं आती हैं, और मेरे को भी आती हैं, आपको भी आती हैं, हम सबको आती हैं। हालेलुया।
पर हमें किस चीज़ की कोशिश करनी है कि जब हमें चिंताएं आती है तो उस चिंता के साथ हमें क्या करना है? हमें उस चिंता को पकड़ करके बैठ करके रोना है या फिर उस चिंता को साइड में रख करके हमें विश्वास करना है। जो गाना अभी हमने गाया, यीशु मसीह की मर्ज़ी, परमेश्वर की मर्ज़ी हमारे जीवनों में सिर्फ और सिर्फ लाभ की है। सोचिए कितना अच्छा होगा कि हमारी न्यू लाइफ कलीसिया हर एक जन इतना सुरक्षित रहे, इतना सिक्योर रहे अपने भविष्य में कि वो जाने कि मेरे भविष्य को कोई आँच नहीं आ सकती, क्योंकि मेरा परमेश्वर, मेरा जिंदा परमेश्वर जो मेरे साथ साथ खड़ा है, उसने मेरा भविष्य ऑलरेडी अपने हाथों में ले लिया है। हालेलुया। तो आइए आज का वचन हम लोग देखेंगे और हम लोग पढ़ेंगे उत्पत्ति की किताब में से, और मैं आप सभी के साथ यूसुफ की कहानी आज के दिन बांटना चाहूँगा। तो यूसुफ की कहानी, और मैं सभी को, अगर किसी ने अभी तक पढ़ी नहीं है बाइबल में, तो आपको उत्साहित करूंगा कि आप लोग उत्पत्ति की किताब ज़रूर आज ही खोलिएगा इस सभा के बाद, और आप सैंतीस से लेकर के फोर्टी टू, फोर्टी थ्री, ये जो चार पांच चैप्टर्स हैं उसमें उसकी जो पूरी कहानी है, पूरी जो परमेश्वर की विश्वास योग्यता उसके जीवन में जो दिखाई गई है, वो हम लोग उसके बारे में पढ़ते हैं। मैं पूरा जो ये उसकी, अ, जो सारे चैप्टर्स है वो नहीं पढ़ूंगा, पर मैं आपको विस्तार में उसकी कहानी जो है बताऊंगा कि कैसे है। ओके, तो यूसुफ जो है वो याकूब का पुत्र है। ओके, एंड, uh, हम पढ़ते हैं इस किताब में कि याकूब जो है वो यूसुफ से अपने सारे बेटों से सबसे ज़्यादा प्रेम करता है। और उसमें ऐसा लिखा है वो इसलिए करता है क्योंकि उसका वो सबसे, अ, छोटा पुत्र था, उसको जो उसके बुढ़ापे में हुआ। हालेलुया। तो वो उससे सबसे ज़्यादा प्रेम करता था। और उसका जो परिणाम था वो ये था कि उसके जो भाई थे सारे के सारे, वो उससे ईर्ष्या करते थे, उससे जलन करते थे कि क्यों हमारे पिता उससे इतना प्रेम करते हैं। और परमेश्वर जो है उसने यूसुफ को एक दर्शन देखने का जो है वो तोड़ा दिया था, उसको दर्शन आते थे और वो दर्शन देखता था। और परमेश्वर ने एक बार दर्शन में उसको दिखाया कि तुम्हारे सामने एक ब-, जो फसल होती है वो फसल उगा रहे होते हैं, और उसकी जो फसलें हैं उसके सामने दूसरों की फसलें वो है जो झुकती हैं, बाव डाउन करती हैं उसके सामने। हालेलुया। और वो दिखाता है उसे कि सारे तारे आसमान में तुम्हारे सामने झुकेंगे। तो यूसुफ जो है वो इसको सुनता है दर्शन को, और वो क्या करता है उसके साथ, क्योंकि वो अभी जो है एक युवक है, वो छोटा बच्चा है, तो वो उस दर्शन को लेकर के जाता है और जाकर के उसके बारे में अपने परिवार को बताने लग जाता है, अपने उसके लिए बोस्ट करना स्टार्ट कर देता है, उसको दिखाना शुरू कर देता है कि देखो मेरे को तो ये आया है दर्शन में। और उसके जो भाई होते हैं वो उससे फिर और ज़्यादा ईर्ष्या करना शुरू हो जाता है कि ये तो हमसे सबसे छोटा है, ये क्या कह रहा है कि इस भविष्य में इसके सामने हम सब झुकेंगे। तो पर मैं आपको इस चीज़ से ये बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर ने ऑलरेडी उसको उसके भविष्य के बारे में बता दिया था। भले ही उसका जो जीवन अभी ईर्ष्या में निकल रहा है और उसका जीवन जो है वो जो निकल रहा है एक तौर पे कि सारे उसके जो भाई है वो उससे ईर्ष्या करते हैं, नफरत करते हैं, पर परमेश्वर उसको पहले से दिखा रहा है कि तेरे भविष्य में क्या है। और हम आगे जा कर के देखेंगे उसकी कहानी में कि यूसुफ जो है वो अपने तोड़े में और ज़्यादा बढ़ता है और उसको अच्छे से यूज़ करना, उसको इस्तेमाल करना सीख जाता है। तो अब बात इस हद तक आ जाती है कि उसके भाई इतनी ज़्यादा ईर्ष्या उससे करते हैं कि वो डिसाइड करते हैं, वो प्लान बनाते हैं कि चलो हम इसको मार देते हैं, हम इसको मार देंगे तो पिता हमसे सबसे ज़्यादा प्रेम करेगा, है ना। पर उसके बाद क्या होता है, उनमें से जो उसका एक भाई होता है यूसुफ का, वो उस पर दया खाता है और वो कहता है कि हम इसको मारेंगे नहीं, और उसको एक गड्ढे में वो लोग फेंक देते हैं। ज़मीन में एक गड्ढा होता है, उसमें फेंक देते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं, उसको बेच देते हैं, उसको एक गुलाम के तौर पे बेच देते हैं। ओके, और जब उसको बेच देते हैं तो एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि परमेश्वर ने उसको ऑलरेडी दिखाया है, उसको दर्शाया है कि लोग तुम्हारे सामने झुकेंगे। पर यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर यूसुफ जो है वो एक गड्ढे में फेंक दिया गया है। हालेलुया। अगर यूसुफ इस समय पे ये भी कह सकता था, परमेश्वर आपने मेरे को दिखाया कुछ और है, पर मैं यहाँ गड्ढे में क्यों पड़ा हूँ इस समय, है ना। यूसुफ ऐसा भी सोच सकता था। और अभी जैसा मैं आपके साथ शेयर कर रहा था कि हमारे जीवनों में भी चिंताएं आना शुरू होती हैं भविष्य के बारे में, हम लोग पूछते हैं परमेश्वर से, पर परमेश्वर का हमारे जीवनों में ऑलरेडी एक वादा है जो ऑलरेडी हमारे जीवनों में दे दिया गया है पहले से ही हमारे भविष्य के बारे में। आइए हम लोग साथ में मिलकर के पढ़ेंगे यिर्मयाह की किताब में से उसका उनतीस अध्याय और उसकी ग्यारहवीं वर्ष, ग्यारहवीं आयत। उसमें ऐसा लिखा है, क्योंकि यहोवा की यही वाणी है कि जो कल्पनाएँ मैं तुम्हारे विषय में करता हूँ उनमें मैं, उन्हें मैं जानता हूँ, वह, वह हानि की नहीं वरन कुशल की ही है, और अंत में तुम्हारी आशा पूरी करूंगा। हालेलुया। वो कहता है अंत में तुम्हारी आशा पूरी करूंगा। ये जो वचन है ये ऑलरेडी परमेश्वर ने हमें दे दिया है हमारे अंत के बारे में, क्योंकि भविष्य क्या है, भविष्य अंत आता है भविष्य में, है ना। तो परमेश्वर ने ऑलरेडी हमें बोल दिया है कि अंत में तुम्हारी सारी आशाओं को पूरा करूंगा। अभी जब हम लोग अपनी शादी की तैयारी कर रहे थे ला, लास्ट कुछ महीनों में, तो कई सारे ख्याल, कई सारी चिंताएं दिमाग में आती भी हैं उस समय कि कैसे होगा सारा काम, शादी के बाद कैसे सब कुछ होगा, और ये सब कुछ नॉर्मल है हमारे मन में आना, पर जैसा मैंने शेयर करा कि इन चिंताओं के साथ हम लोग क्या करते हैं, तो मैंने और ओजस्वी ने, हमने दोनों ने परमेश्वर के सामने सारी चिंताओं को रखा और हमने डिसाइड किया कि हम लोग इसके ऊपर गौर नहीं करेंगे। जितना हम इसके ऊपर गौर करेंगे उतना ये सारी चिंताएं भविष्य की हमारे ऊपर हावी होना शुरू होंगी। पर यहाँ पे परमेश्वर कहता है अंत में तुम्हारी सारी आशाओं को पूरी करूंगा। हालेलुया। उसी प्रॉमिस को हम लोग लेकर के चल रहे हैं अपने जीवनों में रोज़ भर रोज़। और परमेश्वर ने हमारी शादी को इतनी सफलता के साथ पूरा करा, ना कि सिर्फ शादी को, पर उसके बाद हर एक दिन जो हमने जिया है अब तक, हमें किसी चीज़ की कोई भी कोई भी घटी नहीं है, हर हर चीज़ में बढ़ोतरी है, जैसे हम बढ़ोतरी के वर्ष को मना रहे हैं। तो परमेश्वर अग-, अगर आप अब परमेश्वर पर पूरा भरोसा करके बोलते हैं कि परमेश्वर मेरा भविष्य आपके हाथों में है, तो उसका जो वादा है आपके जीवनों में हाँ और आमीन होगा। हालेलुया। तो हम लोग वापस अपनी कहानी की ओर बढ़ते हैं कि यूसुफ को अब गड्ढे में फेंक दिया और उसके बाद उसको बेच दिया है। उसको बेच दिया था मिस्र देश में और एक घर में जाकर के वो एक गुलाम बन जाता है। ओके, अब वो गुलाम बन गया तो गुलामों के सामने कोई झुकता थोड़ी है, राइट? गुलाम दूसरों के सामने झुकते हैं। तो अभी सब कुछ जो है उल्टा चल रहा है, है ना? हमारे जीवनों में भी कई बार ऐसा होता है कि परमेश्वर ने वादा दिया है पर सब कुछ उल्टा चल रहा है। हालेलुया। पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब चीज़ें उल्टी चलती हैं, आपको सोचना अपने दिमाग में बहुत ज़रूरी है और पूछना परमेश्वर से कि परमेश्वर, इस ये जो परिस्थिति जा रही है इससे आपको कैसे बढ़ाई मिल सकती है, क्योंकि जो परिस्थिति से हम होकर के जाते हैं, परमेश्वर ने हमें अंत में वादा किया है कि सारी आशाएं पूरी होंगी, पर उसके बीच में जो है एक रास्ता है, एक जर्नी है। तो वो जर्नी है वो कैस किस तरीके से जा रही है और परमेश्वर की मेरे साथ क्या आशा है उस जर्नी में। हालेलुया। तो जब वो उस घर में चले जाता है, उसके बाद वो अपना काम शुरू करता है। और वो एक चीज़ हम लोग यूसुफ के बारे में देखते हैं कि वो जिस भी काम में अपना हाथ डालता है वो पूरी दयालुता के साथ वो काम करता है, वो कुछ भी जो है इधर से उधर नहीं करता है, वो सारे परमेश्वर के सिद्धांतों के ऊपर काम करता है, परमेश्वर की जो मर्जी है उसके मुताबिक काम करता है। और उसी से क्या होता है, उसके जीवन में बढ़ोतरी होनी शुरू हो जाती है। तो यूसुफ जो होता है उसको क्या होता है, पोटीफर जिसके घर में वो काम कर रहा होता है, वो उसको क्या करता है, अपने पूरे घर की जिम्मेदारी दे देता है कि तू पूरे घर को, मेरे घर को देखेगा और हर एक चीज़ पर, मेरे घर पर तेरा अधिकार होगा, तू हर एक चीज़ को संभालेगा मेरे घर में, है ना। तो परमेश्वर ने इस तरीके से पहला स्टेप जो है उसके जीवन में उसको स्टार्ट करा, बढ़ोतरी, और उसका जो वादा था उसके जीवन में उसको पूरा करना परमेश्वर ने स्टार्ट करा उसे। और जब हमारे जीवनों में भी जब वो वादे जो हैं वो पूरे होने शुरू हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं उसका, हम लोग क्या उसके बारे में बोस्ट करना, हम लोग उसके बारे में बताना शुरू कर देते हैं, या फिर हम सबसे पहले परमेश्वर को उसके बारे में महिमा देते हैं। तो हम लोग देखते हैं, हम लोग इस पद में अगर आप पढ़ेंगे तो आप ये भी देखेंगे कि यूसुफ सबसे पहला स्थान जो है वो परमेश्वर को देता था, सब बड़ाई हमेशा परमेश्वर की करता था वो। तो अब क्या होता है, जब वो कामों में लगा हुआ है घर में, तो जो पोटीफर है उसकी जो बीवी होती है वो उसके साथ व्यभिचार करना चाहती है यूसुफ के साथ। पर अभी जैसा हमने सीखा कि यूसुफ जो है वो परमेश्वर के सिद्धांतों पर चलता था। क्या आज हम सब लोग भी अपने जीवनों में परमेश्वर के सिद्धांतों पर चल रहे हैं? कई सारी हम लोग भले ही कितनी भी बढ़ोतरी हमारी क्यों ना हो गई हो, हम लोग बहुत ही ऊंचे स्थान पर क्यों ना हो, हमारे जीवनों में कई बार ऐसी परिस्थितियां आएंगी कि हम लोग कोई चीज़ उल्टी कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा पैसे कमाने के लिए या फिर अपने परिवार को और ऊंचा उठाने के लिए। पर परमेश्वर उस समय में आपको पूछ रहे हैं कि क्या तुम मेरे सिद्धांतों पे चलोगे या फिर अपनी मर्जी को तुम पूरा करोगे। पर यहाँ पर इस वचन में हम लोग अगर आप पढ़ेंगे तो देखते हैं कि यूसुफ उसके पूरे तरीके से खिलाफ होता है और वो उसकी बीवी से बोलता है कि आपके पति ने मेरे को पूरे घर की जिम्मेदारी दी है, हर एक चीज़ पर मेरे को अधिकार दिया है, पर सिर्फ आप पर नहीं दिया है। तो वो बोलता है कि ये चीज़ गलत है और हम इसे नहीं करेंगे। पर वो जब उसकी पत्नी होती है वो उसको ज़बरदस्ती करती है कि नहीं हम करेंगे करेंगे, पर जब वो मना करता है तो वो वहाँ से भाग जाता है। तो परमेश्वर का वचन भी हमें यही कहता है कि जब जब कभी तुम्हारे सामने ऐसी परिस्थितियाँ आएँ तो तुम वहाँ से भाग जाओ उन्हें छोड़ करके। तो वही जो है हम लोग अभी इस समय यूसुफ के जीवन से देखते हैं कि उसने यही चीज़ करी। पर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो जो पोटीफर की बीवी है वो उस पर झूठा इल्ज़ाम लगा देती है, क्योंकि उसका जो वस्त्र है वो वहाँ पर कमरे में रह जाता है उसके, और वो बोलती है कि इसने मेरे साथ गलत काम करे, इसने मेरे साथ व्यभिचार करा है। तो उसके बाद क्या होता है कि यूसुफ जो है उसको जेल में डाल दिया जाता है। तो उसको जब जेल में डाल दिया जाता है, अब ये दूसरा उसके जीवन में एक पड़ाव आ रहा है जहाँ पर वो सोचेगा परमेश्वर कि मैं तो आपके सिद्धांतों पे चल रहा था, मैंने उस परिस्थिति को मना करा, पर मैं क्यों इस समय जेल में फेंक दिया गया हूँ? क्या यूसुफ ने यह सवाल करा परमेश्वर से? यूसुफ ने कुछ भी नहीं कहा, क्योंकि यूसुफ बिल्कुल सुरक्षित था अपने विचारों में कि जिस भी परिस्थिति में मैं क्यों ना डाला जाऊं, मेरे को पता है कि परमेश्वर की वहां से बड़ाई ज़रूर होगी। हालेलुया। तो उसको जेल में डाल दिया जाता है। फिर उसके बाद क्या होता है, जब वो जेल में जाता है तो जेल में थोड़े टाइम के बाद उसको वहाँ पर दूसरे जो कैदी होते हैं उनके ऊपर भी अधिकार मिल जाता है, वो उनका जो है हेड बन जाता है, जेलर बन जाता है, वो सारी चीज़ों को देखने लग जाता है वहाँ पर प्रिजन में भी, वहाँ पर जेल में भी। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हर एक परिस्थिति में परमेश्वर आपको सिर्फ सर ठहराएंगे, आपको पूछ नहीं ठहराएंगे, जहाँ कहीं भी आप जाओ। तो वहाँ पर भी जो है उसकी बढ़ोतरी होती है, हम लोग देखते हैं। और उसके बाद उसको परमेश्वर का जो है फेवर भी मिलता है वहाँ पर। जब वो जेल में जाता है तो वहाँ पर एक परिस्थिति आती है जहाँ पर जो राजा है, जो फिरौन है, उसको, अ, उसके, उस, उसको कुछ दर्शन आते हैं जब वो सो रहा होता है। परमेश्वर उसको दिखाता है कि तुम्हारे, अ, अ, एक, अ, एक नदी है, अ, नाइल जो नदी है, उसके, उसके अंदर सात जो हैं एकदम कमज़ोर, अ, वो हैं गायें हैं, और सात जो हैं एकदम तंदुरुस्त गायें हैं। और जो, जो वीक वाली, जो सेहत रहित वाली जो गायें हैं, उन्होंने सारी जो सेहतमंद गायें हैं उनको खा लिया। ओके, तो जो राजा है, फिरौन है, वो, अ, अपने विचारों में बिल्कुल खो जाता है कि क्या मतलब है इसका। पर जेल में कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको ऑलरेडी पता होता है कि यूसुफ को ये तोड़ा मिला हुआ है परमेश्वर की ओर से कि वो दर्शनों के बारे में मतलब बता सकता है। हालेलुया। तो हमने स्टार्टिंग में देखा कि उसको दर्शन आते थे, पर वो मतलब गलत तरीके से बताता था क्योंकि वो छोटा था। इसी तरीके से परमेश्वर ने हमें भी अप-, हमारे जीवनों में तोड़े दिए हैं, पर परमेश्वर उनको दिन भर दिन, दिन भर दिन बढ़ाता रहता है कि वो उसकी महिमा के लिए इस्तेमाल हो। आज मैं विश्वास करता हूँ हमारी न्यू लाइफ कलीसिया में हर एक जन को जो है वो तोहफा, वो तोड़ा मिला हुआ है। और मैं विश्वास करता हूँ कि जैसे जैसे आप परमेश्वर की महिमा के लिए उसे इस्तेमाल करेंगे, परमेश्वर उसे बढ़ाएगा, दिन भर दिन उसको बढ़ाएगा। तो क्या होता है, उसको लेकर के जाते हैं, राजा का जो दरबार है उसमें लेकर के जाते हैं। वो राजा को मतलब बताता है उस सपने का कि इसका मतलब ये है कि पूरे, पूरी दुनिया में अकाल पड़ने वाला है, पर उससे पहले सात सालों तक बड़ी उपज होगी। तो, अ, यूसुफ उनको बोलता है कि उस अकाल के लिए आप लोग तैयारी करेंगे, सब लोग हम तैयारी करेंगे और सारी जो उपज है उसको बचा करके रखेंगे कि जब अकाल का समय आता है तो हम उस उपज को यूज, इस्तेमाल करें और अपने जीवनों में सही तरीके से निकाल सकें। तो इससे क्या होता है, और सबसे पहले, इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब वो यूसुफ के पास आते हैं और उससे बोलते हैं कि ये तकलीफ़ है और ये मुसीबत है कि हमें दर्शन का मतलब नहीं बता पा रहे हैं, कि आप जानते हैं उसका विश-, उसका जवाब क्या होता है उस समय में? वो उनसे बोलता है कि दर्शन का मतलब बताना तो परमेश्वर का काम है। हालेलुया। वो अपने आप को बढ़ाई नहीं देता कि आओ चलो मैं तुम्हें बताता हूँ, मेरे को इस जेल से निकालो मैं तुम्हें बताता हूँ, पर वो बोलता है दर्शन का मतलब बताना तो परमेश्वर का काम है। और फिर वो उनकी मदद करता है उसके बाद। तो परमेश्वर को बढ़ाई देना अपने तोड़ों से, ये चीज़ हमारे जीवनों में बहुत ज़रूरी है। और जब वो, अ, बता देता है, फिर पूरा अकाल आता है, सब कुछ होता है, पूरी दुनिया में जो है खाने की चीज़ें ख़त्म हो जाती है, पर सिर्फ मिस्र में, मिस्र देश में जो है खाना, उपज, बहुत सारी चीज़ें भरपूरी में होती हैं, बढ़ोतरी के साथ होती हैं। तो क्या होता है, जो राजा होता है वो इतना ज़्यादा प्रसन्न हो जाता है यूसुफ से कि वो उसको प्रधानमंत्री बना देता है। हालेलुया। हम लोग कहाँ से शुरुआत करी हमने? यूसुफ जो है वो एक गड्ढे में से उसने शुरुआत करी जहाँ पर उसको फेंक दिया गया था, पर अभी हम इस समय पढ़ रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री बन गया। हालेलुया।
तो ये है उसकी कहानी यूसुफ की। और उसके बाद काफ़ी कुछ होता है, वो अपने परिवार की मदद करता है, अपने भाइयों को माफ़ी देता है। तो उसकी जो उसकी जो खूबियां हैं वो आप लोग जब इस कहानी को पढ़ेंगे आपको बहुत अच्छे से समझ आएंगी। तो आइए हम आगे बढ़ेंगे और हमारे जो मेन पॉइंट्स हैं आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, जिस पे हम लोग गौर करेंगे। तो मैं आज आपसे तीन सवाल पूछना चाहूँगा कि आपके भविष्य के लिए परमेश्वर का क्या वादा है? परमेश्वर आपसे आज के दिन क्या वादा कर रहे हैं? हालेलुया। हमने ऑलरेडी एक वादे को पढ़ा है कि परमेश्वर ने हमसे क्या वादा वादा करा है कि अंत में तुम्हारी सारी आशाओं को मैं पूरा करूंगा। हालेलुया। क्या आप सब लोग आज जानते हैं कि परमेश्वर का आपके जीवन में क्या वादा है? पूरी बाइबल, पूरा पवित्र शास्त्र परमेश्वर का वादा है। हर एक वचन जो उसमें लिखा है हमारी बढ़ोतरी के लिए उसका वादा है। जब हम उसको पढ़ते हैं हमारे जीवनों में, उसी से हमें हमारे भविष्य के बारे में, उसके बारे में हमें आशा मिलती है हमारे भविष्य के बारे में, है ना। तो आइए हम एक पद को पढ़ेंगे और हम सब लोग जानते हैं इस पद को कि परमेश्वर ने हमसे एक और सबसे बड़ा वादा क्या करा हुआ है। ठीक है, हमारे विश्वासी जीवनों में सबसे बड़ा वादा हम सब ऑलरेडी जानते हैं कि अनंत जीवन का वादा परमेश्वर ने हमें ऑलरेडी कर दिया हुआ है। हम लोग यूहन्ना में पढ़ते हैं, यूहन्ना तीन सोलह में, कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना एक लौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई भी उस पर विश्वास करे वह नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। हम में से हर एक जन, सारी न्यू लाइफ कलीसिया इस समय विश्वासी हैं। हालेलुया। और परमेश्वर ने हमें ऑलरेडी अनंत जीवन का जो है वादा दे दिया है। तो हम सब लोगों को अपने दिमाग में ये सुरक्षित रूप में रहना है कि परमेश्वर ने हमारे भविष्य के लिए हमें ऑलरेडी ये चीज़ दे दी हुई है। हमारे जीवनों में क्या होता है, हमारे जीवन जितने भी साल तक क्यों ना हो, लोग जीते हैं नब्बे साल तक, सौ साल तक, है ना, पर हमारे जीवनों में जो है उम्मीदों का कभी भी अंत नहीं होता। जैसे हम लोग अभी स्टार्टिंग में देख रहे थे कि जब से बच्चा पैदा होता है तब से लेकर के उसके मौत तक, लाइक जब लोगों की मौत हो रही होती है तब भी तब भी जब कोई बीमार होता है तो लोग ऑलरेडी डिसाइड करना शुरू कर देते हैं कि कहाँ पर इनको गाड़ेंगे, कहाँ पर इनके लिए ये करेंगे वो करेंगे। तो सब लोग भविष्य के बारे में ऑलरेडी सोचते हैं, है ना। तो जब जब से हम हम पैदा होते हैं तब से लेकर के पूरे मृत्यु तक हमारी उम्मीदें, हमारा हमारा जो सोच है भविष्य के बारे में वो ख़त्म नहीं होती है। हालेलुया। पर परमेश्वर हमें क्या बोल रहा है? परमेश्वर हमें बोल रहा है कि इस जीवन से उठकर देखो। इस जीवन की तरफ तो सब गौर करते हैं, इस जीवन की उम्मीदों की तरफ सब गौर करते हैं कि ये होगा मेरे जीवन में, मेरे को एक अच्छा घर मिलेगा, मेरे को एक अच्छी गाड़ी मिलेगी और एक आ, मेरे अच्छे बच्चे होंगे जो मेरा कहना सुनेंगे, और ये सारी चीज़ें, और ये सब हम हमें इन इन सब चीज़ों की चाह गलत नहीं है, पर इन इन सब चीज़ों पर अपना पूरा ध्यान लगाना वो एक गलत बात है, क्योंकि वो हमारे जीवनों में प्रथम स्थान ले लेते हैं। हालेलुया।
पर परमेश्वर यहाँ पे हमें बोल रहा है कि उठ करके देखो, इस जीवन से उठ करके देखो कि मैंने तुम्हें तुम्हारे भविष्य के लिए क्या वादा करा हुआ है। हालेलुया। परमेश्वर ने हमें वादा किया हुआ है कि हमें अनंत जीवन दिया जाएगा। तो इसी तरीके से हम लोगों ने यूसुफ की कहानी में भी ऑलरेडी पढ़ लिया कि परमेश्वर ने उसे क्या वादा दिया था। परमेश्वर ने उसे वादा दिया था कि तुम्हें, तुम्हें जो है ऊंचे स्थान पर तुम होंगे और तुम्हारे सामने लोग झुकेंगे। और अगर आप उसकी कहानी पढ़ेंगे तो अंत में यही होता है, लोग उसके सामने झुकते हैं, उसका परिवार, जितने लोग उसके सामने आते हैं वो लोग झुकते हैं उसके सामने। तो इसी तरीके से हम लोग आज अपने वचन में भी यही पढ़ रहे हैं कि परमेश्वर ने हमें जो वादा दिया है वो अंत में जा कर के उसे ज़रूर पूरा करेगा, है ना। और जैसा हम अभी हमने देखा कि दुनियावी चीज़ों पे हम लोग गौर करते हैं, तो ना कि सिर्फ परमेश्वर हमें अनंत जीवन का वादा करता है, परमेश्वर हमें सारी दुनियावी चीज़ों का भी वादा करता है। उसका वचन हमें कहता है, ये हम लोग देखेंगे, कुछ वचन हम लोग देखेंगे कि कैसे परमेश्वर हमें वादा करता है कि वो हमारी, अ, देखभाल करेगा। कि हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे इब्रानियों में से तेरह की पाँच में ऐसा लिखा है, मैं तुम्हें ना कभी छोड़ूंगा और ना कभी त्यागूंगा। हालेलुया। पहला उसका वादा कि चाहे किसी भी परिस्थिति में तुम क्यों ना रहो, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं त्यागूंगा। लूका बारह और उसकी चौबीस में उसने ऐसा लिखा है कि कौवों पर ध्यान दो, वो ना बोते हैं ना काटते, पर उन, अ, ना उन, ना उनके भंडार और ना खाते, खाते खते होते हैं, तो भी परमेश्वर उन्हें पालता है। हालेलुया। परमेश्वर जब उनको पालता है तो उसमें ऐसा लिखा है, तुम्हारा मूल पक्षियों से कहीं ज़्यादा अधिक है। हालेलुया। तो ये सीधा परमेश्वर दुनियावी चीज़ों के ऊपर जिनकी हमें चिंता होती है कि परमेश्वर हमें खाने को कहाँ से मिलेगा, हमें ये चीज़ कहाँ से मिलेगी, हमें वो चीज़ कहाँ से मिलेगी, परमेश्वर आपको बता रहा है कि तुम्हारा मूल्य उन, उन जो वस्तुएं, जो प्राणी हैं उनसे ज़्यादा हैं। परमेश्वर ने जब हमारी रचना करी हमें सबसे ऊंचा बनाया है ना। तो परमेश्वर हमें इसी चीज़ पर विश्वास करना है कि ना कि सिर्फ, अ, आसमानी चीज़ों पर, दुनियावी चीज़ों का भी परमेश्वर हमें वादा देता है। आइए हम और पढ़ेंगे कि परमेश्वर के क्या वादा है हमारे जीवनों में। यूहन्ना पंद्रह और उसकी सात में ऐसा लिखा है, यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। हालेलुया। मत्ती छः और उसकी तैंतीस में ऐसा लिखा है, इसलिए पहले तुम उसके राज्य और धर्म की खोज करो तो वह सब वस्तुएं तुम्हें मिल जाएंगी। हालेलुया। हम लोग सब आज जितने भी लोग यहाँ पर उपस्थित हैं वो ऑलरेडी परमेश्वर के राज्य की खोज में लगे हुए हैं। परमेश्वर के राज्य की खोज कर रहे हैं, उसके राज्य में बढ़ोतरी कर रहे हैं। हम में से हर एक लोग दूसरों के लिए प्रार्थना करते हैं, दूसरों को सुसमाचार बताते हैं, है ना, दूसरों की चिंता करते हैं। तो परमेश्वर की मर्जी को हम लोग पूरा कर रहे हैं अपने जीवनों में, उसके राज्य की खोज कर रहे हैं। वो ऑलरेडी आपके जीवनों में आपको बढ़ोतरी दे रहा है। ये उसका वादा है आपके भविष्य के लिए।
तो हमने देखा कि ना कि सिर्फ आसमानी चीज़ों पे, पर वो दुनियावी चीज़ों पे भी उसका वादा है कि वो हमें बढ़ोतरी देगा। हालेलुया। और दूसरा सवाल जो मैं आप सबसे करना चाहूँगा आज के दिन कि क्या आप उस वादे पर विश्वास करते हैं और क्या आप उस उस वादे पर मनन करते हैं? हालेलुया। परमेश्वर ने ऑलरेडी हमें सारे वादे दे दिए हुए हैं, है ना? और यूसुफ को भी परमेश्वर ने उस समय ये वा, ये वादा जो है वो दे दिया था। पर जब हमें मिल जाता है, ज़रूरी चीज़ ये है कि हम उस वादे पर विश्वास कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि बाइबल में कई सारी चीज़ें लिखी हुई हैं और हम उसे पढ़ते भी होंगे। हमारा जो निजी संबंध है परमेश्वर के साथ, हम जो अपना टाइम स्पेंड करते हैं उसमें हम लोग सीखते हैं परमेश्वर हमसे क्या बात कर रहे हैं। पर क्या हम उन सारी चीज़ों को अपने जीवनों में उतार रहे हैं कि नहीं उतार रहे हैं? क्या हम उन चीज़ों पर विश्वास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, है ना? अभी हमने यूसुफ की कहानी में से देखा कि कितने सारे वादे परमेश्वर ने उससे कर दिए हैं कि तुम्हारे जीवनों में तुम्हें ऊंचा स्थान मिलेगा, और कितने सारे फिर उसके बाद पड़ाव उसके जीवन में आए हैं कि वो गड्ढे में गया, गड्ढे से वो गुलामी में गया, गुलामी से वो एक जेल में गया, है ना? कितना कुछ आया, पर क्या उसका विश्वास डगमगाया? क्या पता हम में से अगर कोई उस परिस्थिति में होता, अगर मैं होता तो मैं पहले पड़ाव में ही जब मैं गड्ढे में गिरता तभी मैं छोड़ देता कि परमेश्वर आपने जो भी बोला है ये मैं विश्वास नहीं करता इस पे। पर हम लोग सारे लोग विश्वासी हैं, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि परमेश्वर ने जब हमें कोई चीज़ बोली है उस पर हम विश्वास करें। हालेलुया। हम्म, और जब हम लोग विश्वास करते हैं तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि परमेश्वर को हम लोग पहला स्थान भी उसके साथ देते हैं कि दूसरे लोग हमारे जीवनों में देख सके कि हमारा विश्वास जो है वो किस परमेश्वर पे है, कि वो परमेश्वर हमारे भविष्य को बचाने वाला है। तो हम हमारी विश्वासी जीवन में हमारे आसपास के लोगों को दिखना चाहिए कि इनका जो भविष्य है वो सिक्योर है, तो मैं इनसे सुसमाचार सुनूँ, ये क्यों इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट है अपने फ्यूचर में। और जब मैं पहले जब काम कर उसमें कॉल सेंटर्स में काम करता था, हमारे टारगेट बेस्ड जॉब्स होते थे और कई सारे लोग आके मेरे मेरे से कई बार पूछते थे कि भाई टारगेट हुआ नहीं है, लाइक क्यों, मतलब तब भी तुम इतने शांत लग रहे हो, कोई चिंता नहीं है। तो सीधा हमारा जो जवाब होना चाहिए वो यही होना चाहिए कि परमेश्वर मेरी जो है वो रक्षा करेगा हर एक परिस्थिति में। हालेलुया। तो ऐसी परिस्थितियाँ जब आपके सामने आती हैं, आप सीधा उनको बोल सकते हैं कि क्यों मेरे जीवनों में चिंता नहीं है, क्योंकि मेरे परमेश्वर ने मेरे को ऑलरेडी मेरी सारी चीज़ों का मुहैया कराया है। हालेलुया। मैं विश्वास करता हूँ हमारी New Life Church की कलीसिया अपने भविष्य के बारे में बिल्कुल चिंता नहीं करेगी, क्योंकि परमेश्वर ऑलरेडी सारी चीज़ों का मुहैया कर रहा है। आमीन। हालेलुया।
और मैं आज आप सभी को प्रोत्साहित भी करना चाहूँगा कि सारी चिंताएँ जो हैं वो हम परमेश्वर की तरफ क्यों ना डाल दें हमारी। हालेलुया। हम लोग पढ़ेंगे मत्ती की किताब में और उसके ग्यारहवें अध्याय और उसके अट्ठाईस आयत में ऐसा लिखा है, हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ और मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। आमीन। तो ये भी परमेश्वर का हमारे लिए वादा है। परमेश्वर हमें क्या, क्या बोल रहे हैं कि हमें क्या करना है, सारी चिंताओं को, भविष्य की चिंताओं को परमेश्वर के पास लेकर के जाना है और वो सारी चिंताओं को हमसे ले लेगा। हालेलुया। आज के दिन सारी दुनिया जो है वो अपने भविष्य के बारे में परेशान हो रही है और कितना कुछ दुनिया में चल रहा है और कितने बिजनेसेस जो हैं और कितने जो कामकाज है लोगों के वो अफेक्ट हो रहे हैं। हालेलुया। पर हम लोग विश्वास करते हैं कि परमेश्वर ने इस पूरे साल में हम सबको संभाल करके रखा है। पूरा साल जो लॉकडाउन का निकला है, पर कई सारे लोग ये भी बोलेंगे कि ये जो समय था लॉकडाउन का, ये मेरे लिए आशीषित समय था। और हम सब ने गवाहियाँ भी सुनी थी कि कैसे परमेश्वर ने बड़े-बड़े काम करे हैं इस लॉकडाउन में। तो दूसरी, दूसरी साइड जब हम लोग देख रहे हैं कि लोग इतनी चिंता कर रहे हैं भविष्य की कि इस वायरस से मेरे भविष्य कैसा होगा, पर हम लोग जानते हैं कि चाहे कोई वायरस आए, चाहे कोई भी चीज़, कोई भी महामारी क्यों ना आए दुनिया में, परमेश्वर हमें हमेशा अपनी बाहों में सुरक्षित रखेगा। हालेलुया। और हम लोग, अ, जैसे अभी गा रहे थे कि तेरी मर्ज़ी मेरे जीवन में सिर्फ और सिर्फ लाभ की है, तो आज क्यों ना हम लोग उस चीज़ पर पूरे मन से विश्वास करें कि परमेश्वर हमें हमेशा जो है सुरक्षित रखेगा। हालेलुया। और कई बार ऐसा भी होता है कि लोग परमेश्वर, अ, के वादों पर, कि जो भविष्य के वादे हैं उन पर विश्वास तो करते हैं, पर उनका विश्वास जो है वो आधा अधूरा होता है। अ, वो मान लेते हैं, वो बाइबल के वचनों को पढ़ के वो बोल देते हैं कि हाँ मेरे को विश्वास है, मैं या मेरे को कोई चीज़ चाहिए परमेश्वर मेरे जीवन में, पर मेरे को वो चीज़ जो है वो अभी के अभी चाहिए। अगर मेरे को अभी नहीं मिल रही है तो मेरे को मेरा विश्वास जो है वो डगमगाना शुरू हो जाएगा, है ना। पर हमें, अब हमें जैसे हमने अभी देखा कि परमेश्वर के सिद्धांत क्या है, परमेश्वर के सिद्धांत पे हमें गौर करना है कि उसका जो समय है, उसका नियुक्त समय जो है परमेश्वर का हर एक चीज़ करने के लिए, वो उसके राज्य के बढ़ोतरी के लिए होता है। हमारे विश्वासी जीवन का एक जो, जो हमारी जो, अ, जिम्मेदारी है एक, वो है कि परमेश्वर के राज्य की बढ़ोतरी करनी है हमें। हालेलुया। और यही चीज़ हम लोग यूसुफ के जीवन से भी देखते हैं कि जो भी पड़ाव उसके जीवन में क्यों ना आए हो, उससे परमेश्वर के नाम को ही बढ़ाई मिली है। हालेलुया। जब वो घर में गया तो वो अच्छे तरीके से काम करता था, उससे भी परमेश्वर के नाम को बढ़ाई मिली है। और फिर जब वो उसके बाद जेल में गया, जेल में उसने अच्छे तरीके से सारे काम को संभाला, उससे भी परमेश्वर के नाम को बढ़ाई मिली। उसने जब उसके दर्शनों का मतलब बताया, उसने परमेश्वर का नाम सबसे पहले लिया।
और इसी को हमें अपने जीवनों में भी लाना है कि हमारा विश्वास जो है वो कभी भी आधा अधूरा नहीं होना चाहिए, वो भरपूर होना चाहिए और उस भरपूरी को लोग भी देखें अपने जीवनों में कि इसका जो विश्वास है, ऐसा ही विश्वास मुझे मेरे जीवन में भी चाहिए। हालेलुया। तो हमने दो चीज़ें देखी हैं कि परमेश्वर का क्या वादा है हमारे जीवनों में, हमने ऑलरेडी देख चुके हैं। और दूसरी चीज़ हमने देखी कि क्या आप उस वादे पर विश्वास और मनन करते हैं। मनन करना क्या होता है? और अभी हमारा लाइफ ग्रुप हो रहा था लास्ट वीक और एक जन ने हमसे पूछा कि मनन करना, मेडिटेशन का असली मतलब क्या है, लाइक कैसे करते हैं हम लोग। तो दुनिया के अगर हम आँखों से देखेंगे तो मेडिटेशन के कई सारे मतलब हो सकते हैं। लोग कई सारी चीज़ें करते हैं, कोई एक जो चीज़ है उसको रिपीटेडली बोलते हैं, या फिर कोई जो कोई चीज़ होती है अपने हाथ में लेकर के उसको बैठ जाते हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं। पर हमने उसे बताया कि हम लोग, हमारा मनन करना सिर्फ एक ही चीज़ है, हम लोग सब छोड़कर अपना ध्यान सिर्फ परमेश्वर की ओर लगाएं और उससे सुने कि परमेश्वर तू क्या चाहता है मेरे से और तेरी क्या मर्ज़ी है। और जब आप उस, उस, वो जो टाइम है उसमें जब बैठते हैं रोज़ के रोज़ परमेश्वर से सुनने के लिए, उसी को मनन करना कहते हैं कि हम लोग ध्यान दे रहे हैं पूरे तरीके से। हमें कोई भी जो है रीति रिवाज को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे को ये, मेरे को कोई परमेश्वर की क्रूस मेरे सामने रखी होनी चाहिए, मैं उसके सामने बैठकर मनन करूं या ये करूं या वो करूं। पर हमारा मनन करना क्या होता है, हम सिर्फ ध्यान देते हैं। तो आज के दिन परमेश्वर के जो भी आपके भविष्य के लिए वादे हैं, क्या आप उन पर विश्वास कर रहे हैं, क्या आप उन पर मनन कर रहे हैं? आज के दिन मैं चाहूँगा New Life Church की आप लोग जब अपने प्रार्थना के समय में जाते हैं, आप लोग परमेश्वर से ज़रूर पूछें कि परमेश्वर मेरे भविष्य के बारे में आपकी क्या मर्ज़ी है, आप क्या चाहते हैं मेरे से। क्योंकि हमारे जीवनों में कई सारे फेसेस आते हैं, पड़ाव आते हैं, जैसे हमने यूसुफ के जीवन में भी देखा, जहाँ पर परमेश्वर आपको किसी दूसरे तरीके से इस्तेमाल करना चाहता है। कई बार आपको ऐसा लगेगा कि मेरे को परमेश्वर इस परिस्थिति में क्यों डाला गया है, मेरे को ये काम ठीक से आता भी नहीं है, है ना। पर आपको ये जानना ज़रूरी है कि परमेश्वर की क्या मर्ज़ी है उस जो परिस्थिति में आप डाले गए हैं। तो इसीलिए मनन करना बहुत ज़रूरी है कि परमेश्वर ये पूरी पूरा जो आपका प्लान है, इसका जो अंत है वो क्या होने वाला है, इसका जो आ, निकल कर के जो आने वाला है इसमें से वो क्या होने वाला है, इसी को मनन करना कहते हैं। तो मैं आप सभी से आज ये बात कहना चाहूँगा कि आप ध्यान दीजिए और परमेश्वर से पूछिए कि परमेश्वर जो कोई भी परिस्थिति मेरे जीवन में इस समय चल रही है, मैं किस तरीके से उस परिस्थिति को आपके नाम को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकता हूँ। परमेश्वर आपको बिल्कुल साफ-साफ उत्तर देगा। जैसे परमेश्वर ने यूसुफ को दर्शन दिखाया, परमेश्वर आपको भी आपसे ज़रूर बात करेगा। परमेश्वर का सबसे बड़ा तरीका जो मैंने देखा, अपने वचन से बात करना है। तो उसके वचन को रोज़ खोलिए, रोज़ पढ़िए, उससे पूछिए परमेश्वर क्या आप मेरे से बात करना चाहते हैं आज के दिन। हालेलुया। और तीसरी चीज़, और मैं इससे अंत करना चाहूँगा, आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या आप उस वादे को पूरा होते देखने के लिए तैयार हैं?
कि जो वादा परमेश्वर ने आपसे ऑलरेडी किया है और हम लोग विश्वास कर रहे हैं उस वादे पे, पर क्या अब हम तैयार हैं कि परमेश्वर उस वादे को पूरा करने वाला है? हमने अपनी कहानी में पढ़ा और इससे पहले मैं आप सबके साथ एक प-, एक पद शेयर करना चाहूँगा फिलिप्पियों की किताब में से, आ, उसका पहला अध्याय और उसकी छठी आयत में ऐसा लिखा है, और मुझ, आ, मुझे इस बात पर भरोसा है कि जिसने तुम में अच्छा काम आरंभ किया है वो उसे यीशु मसीह के दिन तक पूरा करेगा। हालेलुया। तो परमेश्वर ने जो भी वादा आपके जीवनों में करा है वो परमेश्वर उसे ज़रूर पूरा करेगा। तो क्या आप उस वादे को पूरा होते देखने के लिए तैयार हैं? हमने ऑलरेडी यूसुफ के जीवन से देख लिया है कि परमेश्वर ने ना सिर्फ उसके साथ वो वादा करा, पर वो वादा जो है परमेश्वर ने उसे अंत तक देखा, उसे पूरा किया। और ना कि सिर्फ उस वादे को, परमेश्वर ने उसको बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी उसके ऊपर भी दी, क्योंकि वो, अ, हमारी जो बढ़ोतरी है, हमने ऑलरेडी देखा कि बढ़ोतरी हमने पिछले कुछ हफ्तों में सीखा था कि बढ़ोतरी विश्वास जब हम करते हैं तो उससे आती है, है ना, विश्वास। और हमने ये भी देखा था कि विश्वास जो है हमारे विश्वासी जीवन का मूल जो है वो एक भाग है कि हमें विश्वास करना बहुत ज़रूरी है। हालेलुया। तो हम लोग जब विश्वास ऑलरेडी कर रहे हैं तो परमेश्वर उन वादों को हमारे जीवनों में आज पूरा कर रहा है। हालेलुया। और उसके हाथों में हमें निश्चिंत हो करके हमें सिर्फ विश्वास करके बोलना है कि परमेश्वर आपके सारे वादों को मैं हाँ और आमीन करके मेरे जीवनों में एक्सेप्ट करता हूँ। हालेलुया। हाँ, और एक और चीज़ हमें देखनी है कि जिस तरीके से हमें, हमें जो वो सफलता हमें मिलती जा रही है, हमें उसको अपने जीवनों में ग्रहण करना है। इसी तरीके से जैसे यूसुफ ने भी उस सारी सफलता को, सारी बढ़ोतरी को अपने जीवन में ग्रहण करा, क्योंकि वो उसके लिए एक वादा था परमेश्वर की ओर से। तो आपको कभी भी ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि परमेश्वर मैं इसके योग्य नहीं हूँ और आपने जो मेरे को वादा करा है मैं बहुत बड़ा पापी हूँ, क्योंकि हमने अभी रिसेंटली हमने जो है गुड फ्राइडे मनाया और हमने ईस्टर मनाया है ना, और उसमें परमेश्वर ने ऑलरेडी हमारा भविष्य जो है उसको, अ, लिख दिया आगे कि यीशु मसीह जब मुर्दों में से जिंदा हुए, उन्होंने हमारे सारे पापों को अपने ऊपर ले लिया, हमें पूरी तरीके से आज़ादी दे दी परमेश्वर ने। आमीन। तो हमें इसी चीज़ पर विश्वास करके ग्रहण करना है सारे परमेश्वर के जो वादे हैं हमारे भविष्य के लिए, उनको हमारे जीवनों में ग्रहण करना है। और तो आइए हम लोग प्रार्थना करेंगे, और मैं आप सभी के लिए प्रार्थना करना चाहूँगा आज की सुबह कि परमेश्वर आपको पूरे तरीके से दर्शाए आपके भविष्य के बारे में, और आपका जो भी भविष्य परमेश्वर ने आपको दिखाया है वो आपके जीवनों में पूरा हो, और परमेश्वर आपको सामर्थ्य भी दे कि जब आप बढ़-, पड़ावों के उससे जाते हैं तो परमेश्वर हमेशा आपके साथ साथ रहते हैं। आइए हम प्रार्थना करेंगे।
पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं आज के इस सुंदर वचन के लिए परमेश्वर, जो आपके पवित्र आत्मा के द्वारा आज हमारे बीच में आया है परमेश्वर। और हम विश्वास करते हैं हमारा भविष्य, हमारी न्यू लाइफ कलीसिया का भविष्य परमेश्वर आपके हाथों में है। और हम विश्वास करते हैं कि जो कुछ इस कलीसिया में होने वाला है, इस कलीसिया के एक एक जन के जीवन में होने वाला है परमेश्वर, उससे सिर्फ आपके नाम को बढ़ाई मिले। हर एक जन जो इस जूम कॉल पे इस समय मौजूद है परमेश्वर, मैं विश्वास के साथ प्रार्थना करता हूँ कि आप हर एक के जीवन में दर्शाएंगे प्रभु, साफ-साफ उन्हें दिखाएंगे कि उनके भविष्य के लिए आपने क्या रखा हुआ है परमेश्वर। और जिन लोगों को आपने ऑलरेडी दिखा दिया है परमेश्वर, आप उनके हर एक दिन साथ-साथ चलेंगे प्रभु, कि चाहे कोई भी पड़ाव क्यों ना उनके जीवनों में आए, उनकी जो आंखें हैं सिर्फ आपकी ओर लगी रहें परमेश्वर, कि आपने जो वादा करा है आप उसे पूरा करेंगे। जो आपने अच्छा काम उनके अंदर शुरू करा है परमेश्वर, आप उसको अंत तक देखेंगे प्रभु। और हर एक जन को न्यू लाइफ कलीसिया में आप ब्लेस कीजिए परमेश्वर। हम आपके नाम को ऊंचा उठाते हैं, आप सारा आदर, सारी महिमा के योग्य हैं प्रभु। हम आपसे प्रेम करते हैं और यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमेन, आमेन। God bless you New Life Church. Thank you.